हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ क्रिस्पी रस भरी उड़द की दाल की इमरतियाँ, जो आप अपने घर में नॉर्मल रखी हुई काली दाल से भी बना सकते हैं। मैंने तो अपने घर में रखी हुई काली दाल ही यूज़ की है, आप चाहें तो छिलका उतरी हुई धोवा उड़द की दाल भी ले सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी रेसिपी। चलिए बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले ली है काली दाल। ये मैंने भिगो कर रख दी थी तीन चार घंटे पहले और इसका छिलका अच्छे से उतार कर ये फूल गई है। तो मैं इसे अब मिक्सी के जार में डाल के पीस लूँगी। इसका बिल्कुल बारीक पेस्ट बनाना है, तो इसमें थोड़ा सा पानी डालकर पीसिए जिससे कि ये बारीक पेस्ट बन जाए। ये देखिए अब बारीक पेस्ट बन गया है। तो अब इसे अच्छे से हम फेंट लेंगे। ये देखिए जब इसे आप फेंटेंगे तो ये फूल कर बहुत ही क्रीमी और फ्लफी बन जाएगा। देखिए इस तरीके से एक ही साइड चलाते हुए इसे फेंटना है और इसमें ना ही आपको सोडा डालना है खाने का, बेकिंग पाउडर भी नहीं, इनो भी नहीं, दही भी नहीं, कुछ नहीं डालना, सिर्फ सिंपल ऐसे ही। ये देखिए ये कितना अच्छा क्रीमी बन गया है। तो इसी तरीके का पेस्ट आपको तैयार करना है। अब ये पेस्ट हमारा तैयार है। तो इसमें मैंने थोड़ा सा कलर डाल दिया है। ये देखिए अब कलर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये देखिए मैंने कलर अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम तैयारी करते हैं चाशनी बनाने की। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने सबसे पहले एक पैन ले लिया है, यानी कि भगोना। उसमें मैंने चीनी डाल दी एक कटोरी, एक कटोरी, डेढ़ कटोरी चीनी डाली है। डेढ़ कटोरी चीनी में एक कटोरी पानी ऐड करना है। उसके बाद उसमें कलर, आपको जो सा कलर पसंद है, येलो कलर पसंद है तो येलो और रेड कलर पसंद है तो रेड डाल दीजिए। तो मैंने ये रेड कलर लिया है, थोड़ा सा रेड फूड कलर मैंने इसमें डाल दिया। अब इलायची, इलायची का पाउडर अगर आपके पास है तो वो भी यूज कर सकते हैं। मैंने चार पांच इलायची लेकर उनका छिलका निकाल दिया है और उन्हें दरदरा कूट कर वो डाल दिया है। ये पकते टाइम ही आपको डालना है जिससे कि इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आएगी चाशनी में। ये देखिए मैंने चाशनी को पकने के लिए रख दिया है। अभी हमारी चाशनी, जब हम इसमें डेढ़ कटोरी चीनी में एक कटोरी पानी ऐड करेंगे तो चाशनी हमारी बहुत जल्दी तैयार होगी। ये देखिए अभी हमारी चाशनी तैयार नहीं हुई है, अभी ये अच्छे से पकेगी तो उसके बाद तैयार होगी। वैसे हम सभी को पता है कि जलेबियाँ या फिर imrti के अंदर कैसी चाशनी होती है, वो तो हमने सब खाई है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देती हूँ कि आपको इस तरीके से चेक करनी है। एक प्लेट पर या बर्तन पर ठंडे होने के लिए डाल दीजिए, फिर उसे उंगली से इस तरीके से चेक कीजिए। ये देखिए ये थोड़ी चिपचिपी हो गई है। अब हमारी चाशनी देखिए चिपचिपी है, हो गई है ना, जब बहुत ज़्यादा पतली है ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी। अगर ज़्यादा पतली होगी तो आपकी इमरतियाँ मुलायम हो जाएंगी और ज़्यादा गाढ़ी होगी तो वो उनके अंदर नहीं जाएगी पूरी तरह से। तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट चाशनी हमारी तैयार है। अब हम तैयारी करते हैं imrti बनाने के लिए। ये मैंने डबल पन्नी की कीप बना ली है। ये देखिए कीप तो सभी को बनानी आती होगी, तो कीप बना लिया है। उसके बाद ये पेस्ट मैंने कीप के अंदर डाल दिया है और ऊपर से इसमें रबड़ चढ़ा दी है। इससे हमारी imrti बहुत ही अच्छी बनेगी। अब मैंने एक फ्राई पैन ले लिया है अब फ्राई पैन में मैं चिकनाई चढ़ा लूँगी। आप अपनी इच्छा अनुसार चिकनाई चढ़ा सकते हैं। अगर देसी घी की खानी है तो देसी घी चढ़ा लीजिए, रिफाइंड डालडा जो भी आप यूज करना चाहें वो चढ़ा सकते हैं। ठीक है, अब देखिए, अब हम अच्छे से इसमें डालते हुए डिज़ाइन बना देते हैं। आपको चिकनाई का ये ध्यान रखना है कि चिकनाई बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपकी इमरतियाँ डिज़ाइन बनाते टाइम इधर उधर भागेंगी और डिज़ाइन बन नहीं पाएगा। बिल्कुल धीमी सी आंच पर हल्की सी गर्म चिकनाई में ही आपको डिज़ाइन छोड़ देना है, फिर आपका डिज़ाइन इधर उधर नहीं जाएगा और जैसा आप शेप देना चाहेंगे वैसी शेप आएगी। क्या पता आप लोग मुझसे भी अच्छी शेप दे दें। तो देखिए मेरी शेप ऐसी आई है और अब इनको हल्के से जब एक साइड से पक जाएंगी तो इनको पलट देना है। इस तरीके से पलट कर ये मीडियम आंच पर पकानी है और क्रिस्पी होने तक पकानी है। अब देखिए क्रिस्पी हो गई हैं। अब इन्हें हम शरबत में डाल देंगे। आप इन्हें जैसे ही शरबत में डालेंगे शरबत इनके अंदर तुरंत भर जाएगा और ये पूरी तरह से रस भरी बन जाएंगी। देखिए अगर आपकी इमरतियाँ क्रिस्पी नहीं बनती हैं तो आप इन्हें दो बार में उतार सकते हैं। पहले आप हल्की सी कच्ची को उतार लीजिए, आप उन्हें सेकंड टाइम फ्राई कीजिए तो आपकी जलेबियाँ या फिर इमरतियाँ हंड्रेड परसेंट क्रिस्पी बनेगी। तो ट्राई कीजिए। आई होप आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। Thank you so much guys.